हर कदम धर्म की ओर, हर कदम शासन की ओर। अष्टापद तीर्थ को उठाकर फेंक देने के लिए तैयार भी रावण था और भगवान की भक्ति करते करते अपने शरीर में से नस निकाल डालने वाला भी रावण था। तो ये रावण तीर्थंकर भगवान कैसे बनेंगे, आए वीडियो के माध्यम से हम जाने।
हर एक संत का एक अतीत होता है, हर एक दुर्जन का एक भविष्य होता है।
रावण शब्द सुनकर ही हमको दस सिर वाले राक्षस की याद आ जाती है, पर रावण वो राक्षस नहीं था। वो राक्षस द्वीप में रहने के कारण उसको राक्षस कहा जाता था।
रावण ने बहुत सारी विद्याएं सिद्ध कर ली थी और वह विद्याओं के कारण वो बहुत बलवान बन गए थे। साथ में तीन खंड के अधिपति भी थे, इस कारण उनको ज्यादा अहंकार आ गया था।
रावण ने अपनी विद्या शक्ति के द्वारा राजा इंद्र, सोम, यम वगैरह दिग्पाल देवों को अपना दास बनाया था। रावण के पुत्र मेघनाद ने वैतार्य पर्वत के इंद्र को जीत लिया था, इसलिए रावण को इंद्रजीत नाम से भी जाना जाता है।
एक बार राजा रावण अपने पुष्पक नाम के विमान में बैठकर गगन यात्रा की विहार गगन यात्रा की मौज कर रहे थे। उसी समय उनकी नजर मरुत नाम का एक राजा कोई महायज्ञ का आयोजन कर रहा था, वहां पर गई
यज्ञ में होमने के लिए पशुओं को पिंजरे में पूरा हुआ था। ये दृश्य देखकर रावण द्रुज उठा। रावण सोचने लगा कि ये धर्म के नाम पर क्या अधर्म हो रहा है। सर्वज्ञ भगवंतों ने तो करुणामय धर्म बताया है, पर ये मूढ़ लोग हत्या में ही धर्म समझ रहे हैं।
और तुरंत ही नीचे उतरकर मरुत राजा को रावण ने समझाया, हे राजन, दया ही हमारा धर्म है, निर्दयता के अंदर धर्म नहीं है।
पशुओं की हिंसा में कभी भी धर्म हो नहीं सकता, इसलिए ये सब बंद करो। और मरुत राजा ने शक्तिशाली राजा रावण के शब्दों का पालन करते हुए यज्ञ का विसर्जन किया।
ऐसा नहीं था, राजा रावण युद्ध ही करते थे, पाप ही करते थे, परंतु धर्म आराधना भी उतने ही करते थे। परमात्मा भक्ति उनके रोम रोम में बसी हुई थी। प्रभु के दर्शन के बिना अन्न भी लेते नहीं थे।
रावण का जीवन विरोधाभासी था। कभी आवेश में आकर घोर पाप भी करते थे और कभी बहुत ही भाव के साथ परमात्मा की भक्ति भी करते थे। एक बार रावण पुष्पक विमान में बैठकर रत्नावली नाम की कन्या से विवाह करने जा रहे थे, पर अचानक विमान रुक जाता है और रावण क्रोध में आकर नीचे देखता है।
तब वहां अष्टापद पर्वत ऊपर रहे हुए वाली मुनि उनको दिखाई दिए। वाली मुनि जब गृहस्थावस्था में थे तब उनके साथ रावण का युद्ध हुआ था और उसी युद्ध के अंदर रावण का पराजय हुआ था।
उसके बाद वाली मुनि वैराग्यवासी साधु बन जाते हैं। रावण को होता है कि अभी भी वाली मुनि को मेरे पर वैर है और साधु वेश में भी शैतान का काम कर रहे हैं। और रावण को अपने बल और विद्या का अहंकार था, अभिमान था। उन्होंने सोचे बिना विमान नीचे उतार दिया। उनके रोम रोम में क्रोध व्याप्त गया था। मुनि को ही नहीं पूरे तीर्थ को नष्ट करने के लिए वो तैयार हो गए और एक नहीं दो नहीं ऐसे हजार विद्याओं से उन्होंने पूरा पर्वत उठा लिया। पर्वत पर से शिखाएं नीचे गिरने लगी। पशु पक्षी अपने घर माला छोड़ के भागने लगे। सिंह जैसे बड़े जानवर कोलाहल करने लगे। चारों ओर कोलाहल मच गया। हकीकत में विमान को वाली मुनि ने नहीं रोका था। वाली मुनि के तप के कारण स्वयं ही विमान रुक गया था। वाली मुनि सोचते हैं ये वातावरण में अचानक पलटाव कैसे आया, ये पर्वत कौन उठा रहा है। उन्होंने अपने ज्ञान से देखा तो ये रावण का पराक्रम था। वो सोचते हैं रावण ने मेरे पे हमला, मेरे पे आक्रमण किया होता तो मुझे प्रति उत्तर देने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि क्षमा ही मेरा धर्म है। पर ये तो पूरे तीर्थ को डुबाने के लिए तैयार है, इसलिए अभी तो समा नहीं, प्रतिकार ही मेरा धर्म है। ये सोच के ही वाली मुनि ने अपने पैर के अंगूठे से पर्वत को दबाया और तुरंत ही भयंकर भार रावण पर पड़ने लगा और जैसे तैसे रावण पर्वत के नीचे से बाहर निकला। हकीकत जानने के बाद रावण को पश्चाताप होता है। रावण सोचता है कि अनेकों को तारने वाले ये तीर्थ को नहीं डुबाने चला था। अन्य क्षेत्रे कृतम पापम तीर्थ क्षेत्रे विनश्यति, तीर्थ क्षेत्रे कृतम पापम वज्रलेपो भविष्यति। अन्य क्षेत्र में किए हुए पाप को तीर्थ स्थान में धोया जाता है और तीर्थ स्थान में किए हुए पाप को कहाँ जाके धोएंगे। रावण वाली मुनि के पास क्षमा याचना करने गए, पर वाली मुनि ने तो रावण को कब का क्षमा कर दिया था। रावण पश्चाताप की गंगा में स्नान करके अष्टापद के मंदिर में जाता है। उधर भरत महाराजा ने सोने के बनाए हुए मंदिर और रत्नों से बनाई हुई मूर्ति के मनोहर मूर्ति के दर्शन करके रावण भाव विभोर बन जाता है। रावण और उनकी पत्नी मंदोदरी भगवान की भक्ति में एकमेक बन गए। मंदोदरी नृत्य में बहुत कुशल थी तो रावण संगीत विद्या में निपुण थे। मंदोदरी प्रभु समक्ष भावपूर्वक नृत्य करने लगी तो रावण वीणा बजाने में तल्लीन हो गया।
वो अनन्य और अवर्णनीय आनंद की अनुभूति करने लगे। पर अचानक रावण की वीणा का तार टूट गया। भक्ति में एकलीन हुए रावण ने अपने पास रही एक लाघवी कला अजमा कर उसकी मदद से अपनी जांघ की एक नस खींच डाली और वीणा में जोड़ दी और प्रभु की भक्ति करने लगे। नृत्य संगीत की भक्ति अखंड रही। रावण की ऐसी भक्ति देखकर वहां दर्शन के लिए आए हुए धनेंद्र ने रावण को अमोघम देव दर्शनम कहकर विशिष्ट विद्याएं दी। मुक्ति थी अधिक तुझ भक्ति मुझ मन बसी, मुक्ति थी अधिक तुझ भक्ति मुझ मन बसी। अष्टापद तीर्थ पर ऐसी अनोखी भक्ति करने के कारण ही राजा रावण भविष्य में तीर्थंकर भगवंत बनेंगे। प्रभु की आज्ञा विरुद्ध कुछ बोला गया हो तो मिच्छामि दुक्कड़म।